ऑलराइट, सभी को जय मसीह की, प्रेज द लॉर्ड, यीशु सहाय, जय यीशु। और जिस भी तरीके से आप लोग अभिवंदन ग्रहण करते हैं, आज मेरे साथ मेरे बहुत ही खास एक गेस्ट, हमारे एक दोस्त आए हुए हैं, जिनके साथ मैं रिसेंटली एक इवेंट में मिला था। हमारी दोस्ती तो काफ़ी पहले से हुई थी फेसबुक के थ्रू, और हम लोग थोड़ा बहुत जानते थे कि हम दोनों ही सेवकाई के उस पृष्ठभूमि से आते हैं, उस बैकग्राउंड से आते हैं। So welcome Anuj Arvind Toppo, candidate of NWGL church, और अभी रिसेंटली आप Bilaspur में शिफ्ट हुए हैं। First of all congratulations for a great Raipur youth festival, जहाँ पे 300 से भी ज़्यादा यूथ वहाँ पे आए थे और तीन दिन के वहाँ सभा को उनने अटेंड किया। uh, कुछ बताना चाहेंगे आप उस इवेंट के बारे में और सक्सेस के बारे में?
मैं सबसे पहले बहुत धन्यवाद देता हूँ भाई समृद्ध आपको। Thank you so much for inviting me for this program. सबसे पहले बहुत धन्यवाद कि इस प्रकार के विचारों के साथ और क्रिएटिविटी के साथ आप प्रभु की सेवा कर रहे हैं, और ये भी एक नए, इस नई पीढ़ी की एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है जिसको प्रभु ने आपके मन में डाला। मैं आज की सुबह अपने आप को बड़ा आशीषित महसूस कर रहा हूँ आपके साथ होना, और मैं सही में प्रभु को बहुत धन्यवाद देता हूँ कि ज़िंदगी में बहुत सारे मित्र तो मिले, लेकिन बहुत कम ऐसे मित्र मिले जो आ, आ, सेम प्रकार के बोझ और उस प्रकार के दर्शन में मेरे साथ होकर प्रभु की सेवा का अलग-अलग दायित्व वो उठा रहे हैं। और मैं आपके लिए बहुत खुश हूँ, और मैं प्रभु को इस दोस्ती के लिए और इस रिश्ते के लिए मैं प्रभु को बहुत धन्यवाद देता हूँ। हाँ, मैं Bilaspur आ गया और मैं प्रभु को भी महिमा देता हूँ। और अभी थोड़े दिनों पहले हम लोग, हम लोगों ने रायपुर में एक Raipur Youth Festival करके एक कार्यक्रम रखा, और हम लोग बहुत एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वो 300 लोगों में हो, लेकिन प्रभु के अनुग्रह से वो 500 से ज़्यादा रजिस्ट्रेशन हुए और पूरे छत्तीसगढ़ से बहुत अलग-अलग जगहों से लोग आए।
वाह,
ना सिर्फ छत्तीसगढ़ बल्कि झारखंड भी रहा, मध्य प्रदेश भी रहा, और एक बहुत अच्छा समय हम लोगों का उस कार्यक्रम में रहा।
हम्म हम्म
Thank you so much.
बहुत अच्छी बात है। और एक कहावत भी है कि जब लोहा गर्म रहता है तभी उसमें हथौड़ा मार देना चाहिए। और आपसे मिलने का, आपसे इस तरीके से मैं लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये कोई फॉर्मल इंटरव्यू या फिर ऐसी बातचीत नहीं है। मैं पर्सनली भाई अनुज के काम से काफ़ी प्रभावित हुआ था और किस तरीके से जिस भी प्रभाव में वो काम कर रहे हैं उसमें मैं जानना चाहता था कि आ, उनके बारे में कि वो आज इस प्रकार की सेवकाई में कैसे आए हैं और किस तरीके से उनको ये बोझ आया कि वो आ, इस क्षेत्र में एक पासवान होने के नाते अपने उन ज़िम्मेदारी को, अपने उस बुलाहट को या अपने उस दायित्व को निभा रहे हैं। तो मैं पर्सनली आपसे जानना चाहता था और मेरे पर्सनली जानने के द्वारा शायद और भी लोग आपके साथ एक मन हो पाएँगे, आपके दर्शन के साथ, आपकी जो मनसा है, जिस भी प्रकार से आप सेवा करना चाहते हैं, तो कुछ बताएँगे उसके बारे में।
आ, मेरे लिए हमेशा से ये बहुत बहुत आशीष का कारण रहा है कि मैं उस काम को बताऊँ जो प्रभु ने मेरे साथ किया और ये बिल्कुल बहुत बहुत अद्भुत रहा मेरे लिए। आज से 12 साल पहले आ, <clears throat> बिल्कुल भी पादरी बनना या पास्टर बनना या या प्रभु की की सेवा करने का ऐसा ज़रा भी मन नहीं था। लेकिन कुछ ऐसी परिस्थितियाँ जीवन में आई और मुझे लगता है कि शायद उनका आना भी बहुत ज़रूरी था और उसी के कारण से प्रभु की सेवा आज आज मैं कर पा रहा हूँ। तो मैं बिल्कुल बहुत कम समय में मैं, मैं चाहता हूँ कि मैं कुछ ठोस बातों को ही बताऊँ ताकि जिन बातों से प्रभु को महिमा मिले।
हम्म
बारह साल पहले आ, मैं पढ़ना चाहता था और मैं एक बहुत अच्छा स्टूडेंट था भी अपने अपनी स्कूलिंग में और और कॉलेज में। लेकिन कुछ ऐसी परिस्थितियाँ हुई फैमिली के साथ ट्रेजेडी हुई कि मेरी पढ़ाई रुक गई ग्यारहवीं तक। और उसके बाद फिर मैं पढ़ना चाहता था, मैं पढ़ नहीं पाया। फिर एक लोकल चर्च के सपोर्ट से मैं किसी तरीके से ट्वेल्थ कंप्लीट कर पाया।
हम्म
और उसके बाद फिर मेरी नौकरी लग गई इंडियन एयरफोर्स में, भारतीय वायुसेना में।
ओके।
बिहटा एयरफोर्स का बेस स्टेशन है बिहार के दानापुर में और वहाँ पे मेरी पोस्टिंग हुई। और जब मेरी नौकरी वहाँ पे लगी तो उससे पहले जो दो साल जो प्रभु ने संभाला मेरे बेहद अकेलेपन में, और ख़ासकर उस समय में जब मेरी पढ़ाई छूटी, दोस्त छूटे और मेरे सारे सपने जब धरे के धरे रह गए, तो उस बीच में जो दो सालों का जो समय था, उस समय में मैंने परमेश्वर के प्रेम को बड़ा अनुभव किया, महसूस किया। और उसके बाद जब मेरी नौकरी लगी तो मेरे अंदर से मानो एक एक आवाज़ आती थी कि अगर मैं सिर्फ नौकरी करने लग जाऊँ अगर मैं यहाँ पे, तो वो काम जो प्रभु ने मेरे अंदर किया है वो शायद कहीं ना कहीं दबा रह जाएगा और वो शायद बेकार पड़ जाए।
हम्म हम्म
और उसके बाद फिर मेरा मन जैसे जैसे समय वहाँ बीतने लगा, वैसे वैसे मेरे अंदर से ये बातें और ज़्यादा पुख्ता होने लगी कि नहीं, परमेश्वर ने तुम्हें अपनी सेवा के लिए चुना है, परमेश्वर ने तुम्हें बुलाया है ताकि तुम बाहर निकलो और ऐसे लोग जो बहुत अकेलेपन और जो बहुत कंफ्यूज है, ऐसे लोगों की तुम मदद कर सको। और फिर फाइनली मैंने वो नौकरी छोड़ी और मैं रांची आ गया और एक लोकल चर्च के सपोर्ट के कारण मैं फिर सीधा मैं बेंगलोर गया और बेंगलोर में मैंने थियोलॉजिकल की पढ़ाई करी, बाइबल कॉलेज करा।
हम्म
और फिर वहाँ से लौटने के बाद मैं पिछले दस सालों से रांची में मैं सेवा कर रहा था, कई अलग-अलग तरीके से, मीडिया और पब्लिकेशन और मिनिस्ट्री में और भी चर्च मिनिस्ट्री में और इवेंजलिज्म में और वर्शिप में भी।
हम्म
और उसके बाद फिर तकरीबन 2017 में मैं एक बार फिर से मैं बाइबल कॉलेज में दाखिला लिया और मैंने बैचलर ऑफ थियोलॉजी की चार साल की डिग्री कंप्लीट करी। और उसके बाद फिर अभी मैं बतौर कैंडिडेट मैं भी Bilaspur में मैं पोस्टेड हूँ और संभवतः इस साल या फिर अगले साल के शुरू शुरू में शायद पादरी बनने का भी गौरव मुझे प्राप्त हो। तो ये ये एक छोटी सी जर्नी है, लेकिन इसके बीच में परमेश्वर ने ना जाने कितने काम मेरे जीवन में किया है, जिनके कारण मैं उन सभी युवाओं की परिस्थिति को समझ सकता हूँ, चाहे वो जिस भी परिस्थिति से गुजर रहे हों।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
परमेश्वर भला है।
परमेश्वर को धन्यवाद हो आपके इस छोटे से परिचय को लेके। आपकी बातों को सुन के मुझे लग रहा है कि बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिसमें हम काफ़ी ताल्लुकात रखते हैं, काफ़ी समानता हम रखते हैं। खासकर सेवकाई में मेरा भी बिल्कुल मन नहीं था कि कैसे मैं सेवकाई में अब फुल टाइम मिनिस्ट्री में एक तरीके से एक संस्था के साथ मैं जुड़ा हुआ हूँ। और काफ़ी सारे लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि आप सोचते होंगे कि पास्टर या अपोसल या एक प्रेरित होना या एक इवेंजलिस्ट होना एक टाइटल है, लेकिन ये एक टाइटल नहीं है, ये पद नहीं है, ये एक बुलाहट है, ये एक हृदय है जो परमेश्वर अपने लोगों को देता है। और आपको जिस आकार में, जिस रचना में परमेश्वर बनाया है, उसके विपरीत हमें काम करना बहुत मुश्किल होता है, है ना। आज अगर भाई अनुज अपनी जर्नी को नहीं समझ पाते, अपनी नौकरी को नहीं छोड़ते, या मैं अपने उस जर्नी को, अपनी बुलाहट को नहीं समझ पाता, तो कहीं ना कहीं परमेश्वर के प्लान में पीछे रह जाते या फिर उसके उद्देश्य को पूरा करने में पीछे रह जाते। आ, मैं आगे जाना चाहूँगा और आ, मैं जैसे जनता को बता चुका हूँ, जो लोग ये सुनना चाहते हैं कि ये पर्सनल मीटिंग होने वाली थी। पहले अनुज भाई ने सोचा कि उनको Bilaspur से शायद रायपुर आना पड़ेगा। मैंने कहा नहीं नहीं, हम लोग जूम कॉल में कर लेंगे, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। और मैं एक बहुत ही खुले मन के साथ आपसे कुछ प्रश्न पूछना चाहूँगा। पहले मैंने आपके अतीत को जो पहले था और आज जो कर रहे हैं, और फिर तीसरा प्रश्न रहेगा जो आने वाले कल के विषय में रहेगा। और मेरा एक ये सवाल था खासकर जवानों के लिए कि आजकल बहुत सारे जो जवान हैं वो नए टाइप या फिर नए स्टाइल के चर्च में जाने के लिए बहुत उत्सुक होते हैं, है ना, क्योंकि अब यूट्यूब आ गया है, फेसबुक आ गया है, सोशल मीडिया के थ्रू।
जो दुनिया भर के अंतर्राष्ट्रीय चर्च का जो एक एक इमेज है वो काफ़ी सारे लोगों को अट्रैक्ट करता है you know stage में आने का या फिर वर्शिप लीड करने का, या फिर यहाँ लाइटिंग्स हैं, यहाँ पे डांस हो रहा है, यहाँ पे आर्ट्स हो रहा है। और उस परिस्थिति में क्योंकि मैं खुद एक लूथरन कलीसिया से आता हूँ, है ना, हम हम दोनों का जो बैकग्राउंड रहा है, फैमिली बैकग्राउंड, उस तरीके से हमारा जो नींव है कहीं ना कहीं बराबर है। तो ये सवाल मैं आपसे पूछना चाहता था कि ऐसे समय में आ, हमारी जो मेन लाइन चर्चेज़ हैं वो किस बुनियाद में खड़ी है, किस ग्राउंड में खड़ी हैं, और ऐसे जनरेशन के लिए आपके पास क्या संदेश होगा, क्या उसका उत्तर होगा?
<laughs> ये ये अपने आप में एक बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है और मैं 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 इससे पहले कि मैं इस सवाल का जवाब दूँ या या इस पे हम लोग ओपनली बात करें आ, मैं ऐसा सोचता हूँ कि दोज हु आर बहुत ज़्यादा जो आत्मिक हैं हो सकता है कि ये बातें आपको थोड़ा सा कष्ट दे सकता है but I am telling you the truth क्योंकि मैं आप लोगों की मदद इस दिशा में इसलिए कर सकता हूँ क्योंकि मैं भी उस ग्लैमर और उस फेम को छोड़ के आज मैं प्रभु की असल सेवा के के मतलब को मैं समझ पाया हूँ।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म
और ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि फेम और ग्लैमर के पीछे तो आज बहुत सारे जवान लोग जा रहे हैं। और एक्चुअली जो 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 सबसे बड़ी जो दिक्कत है ना कि उनको पता नहीं है कि आ, वो हो क्या रहा है। उनको लग रहा है कि वो बड़ा आत्मिक है लेकिन आ, कई बार उनके दिमाग का एक बहुत बड़ा हिस्सा उनको इस बड़े भ्रम में रखता है धोखे में रखता है कि आ, कि ये भक्ति है।
हम्म
जैसे उदाहरण के तौर पे मैंने कई सारे युवाओं के कार्यक्रमों में और विशेष तौर पे वर्शिप कॉन्सर्ट में या कई बार मैंने रांची के बहुत सारे चर्चेज में भी देखा है कि युवाओं की जब सभा होती है तो लड़कियाँ जो हैं वो क्रॉप टॉप पहन के आती हैं।
हम्म
क्रॉप टॉप आप जानते होंगे, जिसमें नाभियाँ नाभियाँ दिख रही होती हैं, शॉर्ट शॉर्ट उनके कपड़े होते हैं और वो हाथ उठाकर वो वो भक्ति में आराधना करती है, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, और हाथ उठा उठा के।
हम्म हम्म बिल्कुल।
और जितने भी लड़के होते हैं वो वो स्टेज पे या साइड में, वो भी पूरे भक्ति में शराबोर होते हैं। मेरे प्रियो, इस बात को समझना होगा और कई बार इस बात को हम लोग बड़ा नज़रअंदाज भी कर देते हैं कि हमारे भक्ति का मूड कैसा जा रहा है है ना?
हम्म हम्म
और जो शालीनता, जो आराधना की है, कहीं वो ख़राब तो नहीं हो रही है। मेरे प्रियो, आज इस विषय पे इसलिए बात करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारे युवा आज इस बात को नहीं समझ पा रहे हैं कि उनकी सबसे पहली मिनिस्ट्री, उनकी सबसे पहली जो कॉलिंग है, वो उनका करियर है।
हम्म
जिसके लिए वो बुलाए गए हैं।
Very nice.
और कई ना जाने कितने ऐसे चर्चेज हैं और ना जाने कितने ऐसे प्रभु के दास हैं जो अपने बच्चों को इतना ज़्यादा इंगेज करके रख रहे हैं कि उनसे सिर्फ आत्मिक बातें, अरे प्रभु के लिए, प्रभु के लिए, परमेश्वर करेगा, ये करेगा, और जो उनके पास जो सबसे बहुमूल्य समय जो उनका है वो उनसे ले ले रहे हैं।
हम्म
और जब उम्र जब ख़त्म हो रही है, जब 30-32 साल के बाद जब उनको होश आ रहा है, तो पता चल रहा है कि उन्होंने अपने जीवन का एक बड़ा अच्छा लंबा समय उन्होंने सिर्फ और सिर्फ किसी पास्टर की सेवा और किसी चर्च की सेवा में निकाल दिया। अब उनकी दशा ऐसी है कि ना तो उनसे सेवा हो रही है और ना ही वो कुछ और करने के लायक हैं। आज मैं बहुत सारे जवानों से कहना चाहता हूँ, आत्मिकता अच्छी बात है, ये बढ़िया है, लेकिन परमेश्वर चाहता है कि आप अपने करियर को भी समझें और उसके दिशा में भी आगे बढ़ते चले जाएं।
हम्म
एक बड़ी महत्वपूर्ण सी बात मैं उदाहरण के तौर पे मैं समझाना चाहता हूँ कि कहाँ पे बहुत बड़ी दिक्कत होती है और आप इसको अपने परिस्थिति से रिलेट कर सकते हैं। जितने भी जवान लोग इसको सुन रहे हैं, कई बार हमें लगता है कि दिक्कत शराब से है।
हम्म
कई बार हमें लगता है आप शराब की जगह आप अपनी किसी भी परिस्थिति को, चाहे आप अपने निजी सेक्सुअल प्रॉब्लम या आप अपनी गर्लफ्रेंड या आप बहुत ज़्यादा आत्मिक या फिर चर्च या मिनिस्ट्री, आप इसको किसी को भी ले सकते हैं। जैसे बहुत बार लगता है कि समस्या शराब से है। अब, अब उदाहरण के तौर पे आप रेलवे प्लेटफॉर्म पे खड़े हैं और आप ट्रेन का इंतज़ार कर रहे हैं और ट्रेन आने वाली है और आप कैंटीन में गए और कैंटीन में बैठकर आप वहाँ पे शराब पीने लगे, अंदर में कैंटीन में, और आप शराब पीने में इतने ज़्यादा मशगूल हैं, इतने मशगूल हैं, इतना ज़्यादा आप डूब गए हैं कि ट्रेन आई और ट्रेन चली गई, आपको पता ही नहीं चला।
हम्म हम्म
और जब आप जब पी के जब आप प्लेटफॉर्म पे आए तो आप क्या देखते हैं कि ट्रेन तो निकल गई है।
हम्म
अब सब कहेंगे कि गलती किसकी है? शराब की है। शराब ने गलती करवा दी, शराब के चलते ये हो गया, शराब के चलते अंदर ही में पीने के चक्कर में ये हो गया। मैं आपको बताना चाहता हूं कि शराब उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना कि कई बार लोगों का ध्यान इस बात पे नहीं जाता कि अरे ट्रेन छूट गई है। अब आप कैंटीन में जाके आप तुम शराब पियो या तुम दूध पियो, डजेंट मैटर, दिक्कत ये कि ट्रेन छूट गई है और लोगों का ध्यान उस बात पे नहीं जा रहा है।
हम्म हम्म
लोगों का ध्यान सिर्फ शराब पे है। हाँ, अरे सबसे बड़ी कॉलिंग जो हमारी है ना, वो ये कि हमें ट्रेन पकड़ना है। हाँ, हमें जीवन के फ्लो में आगे बढ़ना है, नौकरी करनी है, अपनी आइडेंटिटी बनानी है, अपनी पहचान बनानी है। हाँ, ये भी बात सत्य है कि बहुत सारे लोगों को प्रभु फुल टाइम सेवा के लिए भी बुलाता है, लेकिन परमेश्वर उसको खुद अपने समय पे पूरा भी करता है।
हम्म
आज बहुत सारे लोग जो कि, आ, इस बात से भी भ्रमित होते हैं कि सच्ची आराधना क्या है, हाथ उठा के गाना गाना ही सच्ची आराधना है, या फिर जब तक गिटार ना बजे, जब तक हालेलुया ना बोला जाए तब तक आराधना नहीं है, जब तक चिल्लाया ना जाए। तो मैं ऐसा सोचता हूँ कि जिस बात ने मुझे बड़ा कन्विंस किया है वो ये है कि आ, मैं इस बात को मानता हूँ कि कई बार परमेश्वर का काम बड़े शालीनता से भी होता है।
हम्म हम्म
उदाहरण के तौर पे अगर मैं इतिहास बताऊं तो अगर लोग छत्तीसगढ़ और झारखंड के हैं तो इससे बहुत ज़्यादा रिलेट होंगे कि 1845 में जब मिशनरीज जब इस क्षेत्र में आए तो उनमें से किसी ने भी हाथ नहीं उठाया, किसी ने हालेलुया नहीं कहा, किसी ने रबा बाबा शब रबा नहीं किया, लेकिन परमेश्वर का काम हुआ ना।
हम्म
लाखों लाखों मिलियंस लोग प्रभु के राज्य में आए और उसके बाद 1900 तकरीबन 70 और और 80 के बाद हम लोग देख रहे हैं कि पेंटिकॉस्टल चर्च का आगमन हुआ तकरीबन 120 साल के बाद। परमेश्वर वही है और वो कई बार शालीनता से भी काम करता है, कई बार शांति से भी, कई बार हमें चिल्लाने की आवश्यकता भी नहीं है और वो कई बार हमारी बातों को ऐसे ही सुन लेता है, समझ लेता है।
हम्म।
तो दोज तो वो जिनको लगता है कि नहीं सिर्फ वही आराधना सही है या फिर उसी तरीके से होना चाहिए, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि नहीं, हमें और भी चीज़ों को समझने और जानने की आवश्यकता है इस मैटर पे।
हम्म।
बहुत सारे जवान मेरे से सवाल करते हैं कि कौन सा चर्च सही है, कौन सा चर्च गलत है, क्या जीएल चर्च ठीक है या एजी चर्च या ये चर्च या सीसी चर्च या ये। तो मैं उन लोगों को जवाब देता हूं कि कोई भी चर्च परफेक्ट नहीं है, कोई भी चर्च नहीं।
हम्म।
सच्चाई तो ये है कि सब चर्च अधूरे हैं, सब चर्च अधूरे हैं।
यस
परमेश्वर ने आपको जहां रखा है परमेश्वर का धन्यवाद दें और उसी चर्च में परमेश्वर की सेवा करें। यदि आपका दृष्टिकोण सही होगा, मैं आपको सही बताऊं, आपको हर चीज में अच्छाई दिखेगी।
हम्म हम्म।
अगर आपका दृष्टिकोण गलत होगा तो आप दुनिया के आप किसी भी चर्च में चले जाओ, आपको वहां खामियां दिखाई ही देंगी।
आमेन। हम्म। आपने बहुत अच्छा कहा कि शालीनता से भी, जो कि हमारे बहुत सारे ग्राउंडेड ऐसे चर्चेस हैं जिनके बाहरी रूप से शायद लोग अट्रैक्ट ना हो रहे होंगे, लेकिन उनके अंदरूनी रूप जो है परमेश्वर में, खासकर मैं बहुत दाद देता हूँ हमारे जीएल चर्च के लोगों का, वो उन फैमिलीज़ का जो इतने ऑनेस्टी के साथ, इतने इतने ह्यूमिलिटी के साथ अपने उस नेचर, अपने कैरेक्टर के लिए बहुत ज़्यादा फेमस हैं, सिर्फ इंडिया में नहीं लेकिन जिस इंडिया के कोने कोने में जहाँ जहाँ भी वो लोग काम करते हैं, लोग जो हैं, मैं इससे पहले गोवा में रहा करता था, आपको जान के पता नहीं आश्चर्य होगा कि नहीं, लेकिन गोवा के पेट्रोल पंप जाएं, अगर आपके यहाँ इंटरनेट वाला आ रहा है, आप अगर मछली खाने के लिए जा रहे हैं, तो हर उन जगहों में झारखंड और छत्तीसगढ़ के लोग ही भरे हुए हैं और कुछ काफ़ी लोग बिहार से भी भरे हुए हैं, है ना। हम लोग काफ़ी प्रचलित है इस मामले में। और एक बात आपने जो कही मुझे बहुत अच्छी लगी कि चर्च अधूरा है, है ना? और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि उस अधेरे, अधूरेपन को पूरा करने के लिए परमेश्वर हमें वो बुलाहट दे रहा है कि हम जाके उस कंट्रीब्यूशन को चर्च में करें। आपने एक बात ज़रूर बताई कि आ, कुछ ऐसे लोग हैं जो बहुत ज़्यादा ओवर स्पिरिचुअलाइज कर देते हैं, लेकिन दूसरी जगह ऐसे भी लोग हैं जो अपने करियर या अपने मटेरियलिज्म या फिर अपने सक्सेस और अचीवमेंट को इतना ज़्यादा प्रायोरिटाइज कर देते हैं, इतना ज़्यादा उसमें प्राथमिकता दे देते हैं कि आ, वो आत्मिक इस दौड़ में भी आ, उनके पेरेंट्स भी उनको कभी-कभार उस प्रकार का सपोर्ट नहीं करते हैं। वो कहते हैं अरे होता रहेगा चर्च वगैरह ये सब होता रहेगा, लेकिन पहले अपने करियर पे ध्यान दो। उनके लिए आपके पास क्या संदेश है? ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा अपने आउटवर्ड और अपने आउटवर्ड फिजिकल अचीवमेंट्स के बारे में सोचते हैं, लेकिन स्पिरिचुअल अचीवमेंट्स के बारे में उनका कंसंट्रेशन, उनका डेडिकेशन कम रहता है।
आ, हमेशा हमें हमें इस बात को रियलाइज़ करना है, महसूस करना है कि परमेश्वर चाहता है कि जैसे तुम आत्मिक उन्नति कर रहे हो तीसरा यूहन्ना में, वैसे तुम सब बातों में उन्नति करो।
हम्म।
और परमेश्वर चाहता है कि हम लोग आत्मिक उन्नति करें। और ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारे लोग ये, ये भी सोचते हैं कि सब कुछ मेहनत का खेल है, भाग्य भरोसे है और सब कुछ होता है।
हम्म। हम्म
मैं हमेशा से अपने चर्च में इस बात को कहता हूँ कि कॉलेज, यूनिवर्सिटी, इंस्टीट्यूशन या कोई भी कोचिंग या कोई भी ऐसा संस्था, ये सिर्फ आपको डिग्री देती है, सिर्फ डिग्री।
हम्म।
आप 80 प्रतिशत, नब्बे प्रतिशत डिस्टिंक्शन का मार्क्स, 95 परसेंट और ये सारी डिग्री आपको प्रदान करती है, मार्कशीट प्रदान करती है, लेकिन कोई भी कॉलेज आपको सफलता प्रदान नहीं करती, कोई भी यूनिवर्सिटी आपको सफलता नहीं देती।
हम्म
सफलता सिर्फ परमेश्वर देता है।
हम्म।
इसलिए हमें ज़रूरत है कि अगर हमें आत्मिक रूप से बढ़ना है या हमें संसारिक रूप से या जिस भी तरीके से अपने जीवन में, हमें परमेश्वर की आवश्यकता है। और, और परमेश्वर तो ऐसे भी चाहता है ना कि परमेश्वर की सेवा के लिए सब लोग जन बुलाए गए हैं, है ना। तो अगर आप आत्मिक रूप से अगर कमज़ोर होंगे तो फिर आप चाहे कहीं पे भी नौकरी लगे, आप सिर्फ नौकरी ही करते रह जाएंगे, है ना।
हम्म
और जो सबसे बड़ी चीज़ और जो डिफरेंस मैंने जो देखा है वो ये, आत्मिक होने और आत्मिक नहीं होने के बीच का जो, जो डिफरेंस है वो ये कि आज के ज़माने में जो सबसे बड़ी जो दिक्कत हो रही है, जो लोग आत्मिक हो रहे हैं, मैं उनको भी कहना चाहता हूँ कि आप, आप इसको महसूस करिएगा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आप आत्मिक हो रहे हैं लेकिन आप लोगों से सेपरेट हो रहे हैं। ये एक बहुत बड़ी समस्या है।
हम्म।
आज के समय में लोग इतने सेल्फ सेंटर्ड हो रहे हैं आत्मिक होने के बाद कि उनको सिर्फ अपना दिख रहा है, उनको अन्य भाषा का वरदान, उनकी अपनी आशीष, उनका ये वरदान और वो ये और ये और वो अपना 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 अपना। और ना जाने कितनी बार ऐसा होता है कि समाज और परिवार पीछे छूटता चला जाता है।
हम्म।
मेरे प्रियो, मुझे नहीं लगता है कि परमेश्वर का काम ऐसे होता है कि वो लोगों को लोगों से अलग करे। और मुझे ये बात मेन लाइन चर्चेज की बहुत अच्छी इसलिए भी लगती है, विशेष तौर पे लूथरन चर्च जो कि अभी एक सौ बहत्तर साल, एक सौ अस्सी साल का सफ़र तय कर रहा है, इसकी खास बात ये, ये लगती है कि ये समाज को लेके चलता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और इतना, इतने लंबे समय तक अगर कोई धरोहर अगर चली है, अगर इतने लंबे समय तक अगर ये लेगेसी अगर चल रही है, तो इसका कारण है कि परमेश्वर ने ऐसी आशीष इस कलीसिया को दी है कि ये सब लोगों को साथ में लेके चलता है। और कई बार ग्लैमर और फेम और जितनी भी चीज़ें हैं चकाचौंध, ये अपनी जगह पे सही है, लेकिन हमें इस बात का ज़रूर से ध्यान रखना चाहिए कि किस प्रकार हम समाज के उन वर्गों को भी साथ लेके चले जो शायद स्टेज पे आने में अनकंफर्टेबल फील करते हैं।
हम्म हम्म।
हाँ, हम लोग पढ़े लिखे हैं, हम लोग शहर के हैं, लेकिन क्या हमने उनके बारे में सोचा जो गांव में रहते हैं, जो मिट्टी के घर पे हैं, जिनके लिए शायद स्टेज पे आना उतना कंफर्टेबल नहीं है? तो क्या हम एक ऐसा माहौल हम उनके लिए भी बना पा रहे हैं अपने चर्च में, अपनी मिनिस्ट्री में, कि वो भी उतना ही सहज महसूस करें जितना कि आप? तो ये सब भी हमारी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। और हाँ, निश्चित तौर पे आपको परमेश्वर की आवश्यकता है अपने हर एक आत्मिक चीज़ों में बढ़ने के लिए, और परमेश्वर आप ही आपकी मदद के लिए तैयार हैं।
बहुत खूब अनुज। आ, मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपने लोगों को इंक्लूड करने की बात की क्योंकि आ, कहीं ना कहीं हम अपने कल्चर को अपनी संस्कृति को भी पीछे भूल जाते हैं क्योंकि हम लोग शहर में आ चुके हैं या फिर हम लोग ज़्यादा एडवांस हो चुके हैं बहुत ज़्यादा एजुकेटेड हो चुके हैं। लेकिन आ, मुझे आपका अप्रोच काफ़ी पसंद आता है कि आप बहुत कॉन्टेम्प्रेरी स्टाइल से आ, आप अपने सेवकाई में एक बैलेंस को रखते हैं। और मैं उसी बात से काफ़ी प्रभावित हुआ था और I think ये आप में एक कौशलता है, एक विशेषज्ञता है जो परमेश्वर ने आपके अंदर दी है कि लोग उस ज्योति के जो आप में चमकती है उसके लिए अट्रैक्ट होते हैं और आप उन लोगों को परमेश्वर के पास और नज़दीकी में एक बैलेंस तरीके से जैसा आपने बताया कि आत्मिक बढ़ोतरी में भी और शारीरिक बढ़ोतरी में भी जिस तरीके से उनको बढ़ना है। तो आपके क्या प्लान्स हैं कि आप क्या चाहते हैं कि ये जो चर्च बॉडी है, ये मसीही देह जो है, इसके अंदर आपके पास क्या संदेश है आपकी कम्युनिटी के लिए, आपके लोगों के लिए, जवानों के लिए, कि वो किस प्रकार का कंट्रीब्यूशन दे ताकि जो विजन है, जो योजना है परमेश्वर का इस मंडली के थ्रू वो आप अपने शहर में, अपने स्टेट में, अपने नेशन में किस तरीके से वो फैला पाएँ?
ये एक बहुत अच्छा सवाल है और मुझे लगता है कि शायद इस ज़िम्मेदारी के लिए और इस बुलाहट के लिए हम सभी लोग बुलाए गए हैं। अगर आपको लगता है कि आप नौकरी कर रहे हैं या फिर आप कहीं पे सेट हो गए हैं, हाँ आत्मिकता तो ठीक है, लेकिन अगर कंट्रीब्यूशन की बात है तो परमेश्वर ने हम में से हर एक को बुलाया है कि हम अपना कंट्रीब्यूशन हम परमेश्वर के राज्य में दे सके और यही सबसे मेजर कॉलिंग है जो सबको मिली हुई है। आ, लोग लोगों को याद करे या ना करे, आज मैं हूँ, कल के दिन मैं ख़त्म हो जाऊँगा और ना जाने कितने ऐसे प्रभु के सेवक हैं जो आए भी और ख़त्म भी हो गए और हम लोगों का भी दौर जाएगा, लेकिन जो योगदान हमारा समाज में होगा उन योगदानों को लोग कभी नहीं भूलेंगे, वो हमेशा याद रहेगा।
हम्म।
और बहुत सारे ऐसे लोगों को मैं जानता हूँ जो लोग पास्टर तो नहीं है, आ, वो प्रभु के सेवक भी नहीं है, लेकिन नौकरी करते करते उनका योगदान ऐसा है, आ, बहुत सारे ऐसे हंड्रेड्स और हंड्रेड से भी ज़्यादा बहुत सारे चर्चेज हैं जिनको उन, उन लोगों ने बनाया है। मैं परमेश्वर का इस बात के लिए धन्यवाद देता हूँ और कि परमेश्वर ने मुझे जिस तरीके से नर्चर किया और अपनी सेवा में बुलाया, तो जब मैंने परमेश्वर की असल सेवा को समझा ना, तो मेरे कंधे से गिटार उतर गया और मेरे कंधे पे अब मांदर आ गया है। और अपने लोगों के लिए ना आ, मुझे बड़ी आ, मेरे अंदर बहुत बोझ है, क्योंकि बहुत सारे लोग ना, मतलब सबसे आसान क्या है, सबसे आसान है कि गलत बोलो और आगे बढ़ो, है ना, तुम गलत हो और आगे बढ़ जाओ।
हम्म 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 हम्म।
लेकिन परमेश्वर इस प्रकार से मदद कर रहा है कि मैं अपने जो भी हमारा अधूरापन है मैं उसको स्वीकार करता हूँ कि रिवाइवल की ज़रूरत है अब मेन लाइन चर्चेज में, और मैं विश्वास करता हूँ कि हम लोग जैसे लोगों की आवश्यकता है कि हम लोग रह के अपने लोगों के साथ काम करें, है ना।
बिल्कुल।
और बदलाव या जागृति ये सब कुछ ना, ये परमेश्वर का काम है और वो करता है।
हम्म।
अब हम तो बस उसके जरिया हैं और वो मदद करेगा और वो वो करता भी है। और रही बात जो भी बदलाव की या फिर जागृति की, तो इसमें मेरी स्ट्रैटेजी या फिर कहूँ या फिर योजना जो है वो ये कि मैं परमेश्वर के समय का इंतज़ार करता हूँ पेशेंसली, है ना।
हम्म हम्म।
बहुत सारे लोगों को मैं ये शिक्षा देना भी चाहता हूँ कि आ, आ, आपको जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है ना चर्च की मिनिस्ट्री में, वो है पेशेंस की। हमारे बहुत सारे जवान म्यूजिशियंस खास तौर पे वो अपना पेशेंस खोने लगते हैं जब बहुत बार मम्मी पापा इन्वॉल्व होकर उनको रोकने टोकने लगते हैं। तो मैं उनको बड़ा हिम्मत देता हूँ कि नहीं, we need to be patient, हमें थोड़ा सा धैर्य के साथ काम करना होगा। और परमेश्वर ना कई बार हमारे धैर्य रखने के कारण और हमारे शांत रहने के कारण वो ना अपने आप इतनी सुंदर उपाय को करता है कि बाद में हम लोग देखते हैं और कहते हैं परमेश्वर ये सच में आपने किया, हम लोगों से संभव नहीं था।
हम्म। नहीं था।
तो परमेश्वर का काम है बदलाव करना, है ना। जब उसने प्रॉमिस किया पतरस से कि देखो इस पत्थर पर मैं अपनी कलीसिया बनाऊँगा और अधलोक के फाटक उस पर प्रबल नहीं होंगे। इसका मतलब कलीसिया परमेश्वर बनाता है।
यस
इस इस गलत फहमी में हम लोगों को नहीं रहना चाहिए कि मेरा योगदान या किसी पादरी या ये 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 टोटली परमेश्वर का काम है और उसको अपना काम मालूम है कि किस समय पे और किस तरीके से करना है।
yes.
वो अभी भी बहुत सारे चेंजेस को हमारे अंदर कर रहा है, जिसके बिना कोई भी जागृति या बदलाव आनी अधूरी है। तो वो सबसे पहले कि बाहरी चीज़ों में परिवर्तन करे, वो अंदरूनी परिवर्तन को कर रहा है जिसको बहुत सारे लोग नहीं देख पा रहे, है ना।
yeah.
बहुत सारे लोग को लगता है इंस्टेंट होना चाहिए, इंस्टेंट एकदम अभी अभी अभी।
Hmm.
अरे आपको नहीं पता, परमेश्वर इससे पहले बाहरी परिवर्तन करे, वो अंदरूनी कर रहा है। और मैं समृद्ध आपको बताऊँ, और मैं आपको बताऊँ, परमेश्वर अंदरूनी तरीके से बहुत काम कर रहा है, लोगों के जीवन को बदल रहा है।
that's true.
हमें लगता था कि कई बार कि हमारे मेनलाइन चर्चेज में हालेलुया शब्द बड़ा कंट्रोवर्शियल है और हाथ उठाकर आराधना करना, गीत गाना, लेकिन मालूम है अब ये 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 जो बदलाव है ना, ये परमेश्वर कर रहा है लोगों के लोगों के अंदर, है ना। तो अब एक नया बदलाव आने वाला है और हम सभी लोग जो इसमें शामिल हैं वो आने वाले दिनों में एक बड़े जागृति को देखेंगे। मेरी बस कोशिश ये है कि जिस प्रकार से परमेश्वर ने मुझे एक, एक प्रकार से मैं, मैं जिस प्रकार तैयार हुआ वो ये था कि मैंने कई बार लोगों के जीवन को देखकर मैं बहुत ठोकर पाया हूँ।
hmm
और, और मैं सोचता हूँ कि मैं अब अपने लोगों के बीच में जब मैं सेवा कर रहा हूँ तो कम से कम वो चीज़ें रिपीट ना हो। मैंने कई बार ऐसा देखा है कि स्टेज पे बहुत सारे जो मेरे जो मतलब आइडल हुआ करते थे कि अरे <clears throat> ये भैया कितना अच्छा बजाते हैं, गाते हैं, मैंने उनको कई बार सिगरेट के स्टॉल पे देखा, है ना।
hmm.
मैंने कई सारे पास्टरों को मैंने रात भर किसी अपने चर्च की लड़कियों के साथ चैटिंग करते हुए देखा, मैंने उनकी चैटिंग देखी। शादीशुदा है, अपनी पत्नी से आठ बजे तक ही बात हुआ, लेकिन चर्च के किसी लड़की से उनका रात के डेढ़ बजे, दो बजे, ढाई बजे तक बात हो रहा है। और ये सारी बातों ने मुझे बहुत ये किया। मैंने बहुत सारे वर्शिप लीडर और सो कोल्ड बहुत सारे पास्टर्स को देखा कि वो अपनी गर्लफ्रेंड्स के साथ वो स्टेज शेयर कर रहे हैं, वो उनके साथ आ रहे हैं, उनके साथ जा रहे हैं, उनके साथ खा रहे हैं। तो उनके लिए फिर वो मिनिस्ट्री त्याग कहाँ रहा, वो सफरिंग कहाँ रहा, वो क्रूज कहाँ रहा।
hmm.
तो मिनिस्ट्री ना एक एक बहुत बड़ा सफरिंग भी है और मैं उस त्याग के लिए तैयार हूँ। और मेरी कोशिश है कि मैं ऐसे जवानों की एक टीम बनाऊँ जो इस त्याग के लिए तैयार हों, है ना, जो छोड़ने के लिए तैयार हों।
yes.
और मैं आशा करता हूँ कि आने वाले दिनों में हमें हो सकता है कि दो हो, पाँच हो, दस हो, हमारी संख्या कम ही क्यों ना हो, लेकिन अगर हमें ठोस और ऐसे सच्चे लोग मिले जो क्रूस उठाने के लिए तैयार हैं, हाँ, जो ना बोलने के लिए तैयार हैं, नो बोलने के लिए तैयार हैं, तो हम एक ऐसी पीढ़ी का निर्माण करना चाहते हैं और परमेश्वर इसमें हम लोगों की मदद करेगा।
So Anuj thank you so much कि आपने उस प्रकार के एक कॉलिंग को, है ना, एक तरीके से एक प्रोक्लेमेशन को दिया हमारे जवानों के लिए कि कौन ऐसे जवान हैं जो उस सच्ची मसीहत को, है ना, अपने क्रूस को उठाने के लिए तैयार हैं और यीशु मसीह के सच्चे चेले बनने के लिए तैयार हैं, है ना। विश्वासी बहुत होते हैं, विश्वासी तो शैतान भी होता है <laughs> लेकिन चेले बनना जो है उसका एक दाम होता है। कौन ऐसे लोग हैं जो अपने ज़िंदगी की उस पवित्रता के प्रति या अपने उस कमिटमेंट के प्रति जो परमेश्वर ने ग्रेट कमीशन दिया है, हमें जो ग्रेट कमांडमेंट्स दिए हैं, उसको पूरा करने के प्रति भाई अनुज और ऐसे और भी जितने नए पीढ़ी के जो लोग हैं जो कहीं ना कहीं निराश हो रहे हैं या फिर वो डिसअपॉइंट हो जाते हैं, वो जो अपने आप को या तो ओवर स्मार्ट या ओवर स्पिरिचुअल समझने लग जाते हैं क्योंकि वो एक नई पीढ़ी से हैं, हम उनको इस वीडियो के द्वारा एक पुकार देना चाहते हैं उन लोगों के लिए कि आने वाले समय में हम कोशिश करेंगे कि हम और भी ऐसे टॉपिक्स, आज एक जनरल बहुत ही ब्रॉडन विजन टाइप की बातें हमने किया है, लेकिन मैं मौका दूँगा भाई अनुज को कि वो अपने कुछ पर्सनल कमेंट्स भी हमारे ऑडियंस के लिए, कुछ इंकरेजिंग मैसेज भी दीजिए कि आने वाले समय में किन बातों के ऊपर हम विषय चर्चा कर सकते हैं। आ, क्या वो हम लोग करियर के बेस में बात कर सकते हैं, फैमिलीज़ के बारे में बात कर सकते हैं, मिनिस्ट्री के बारे में बात कर सकते हैं, आ, या controversial topics लाइक बैप्टिज्म के बारे में बात कर सकते हैं। बहुत ही बड़ा क्वेश्चन जो हमारे एन डब्ल्यू या लूथरन या किसी भी मेन लाइन चर्च का, यार ये ये बैप्टिज्म कोई बोलता है ऐसे डुबा दो, कोई बोलता है छिड़क दो, कोई बोलता है ये, you know ऐसे टॉपिक्स जिसके बारे में किसी ने ओपनली कभी एक एक you know हम किसी को मैनिपुलेट नहीं करना चाह रहे हैं यहाँ पे। हम ये नहीं कह रहे कि हम जो कहते हैं वो सही है, लेकिन हम आपके सामने सारे उन ऑप्शंस को बताना चाहते हैं। आपका विश्वास जिस बात को लेके, परमेश्वर आपको जिस बात के लिए कायल करता है, आप वो सही चुनाव ले, है ना। ऐसा मत बोलिएगा कि नहीं वो अनुज भैया ने बोला था उस वीडियो में, समृद्ध भैया ने उस वीडियो में बोला था, इसलिए हम कह रहे हैं हो सकता है कि हम सेक्स के बारे में बात करें, हम पोर्नोग्राफी के बारे में बात करें, एडिक्शंस के बारे में बात करें, है ना, आ, हम मेंटल इश्यूज, डिसऑर्डर्स के बारे में बात करें, आ, हम बात करें कि लोग के पास जिस भी प्रकार के वीकनेसेस हैं, टेम्पटेशंस हैं, एंड अगर आप खुल के, मतलब ज़रूरी नहीं इस वीडियो के कमेंट में या फिर उन, हमें पर्सनली भी काफ़ी सारे लोग जानते हैं, अगर आप चाहते हैं कि देखिए हम तो नहीं कभी पूछ पाए, आप लोग ने एक पैनल क्रिएट किया है, क्यों ना आप ओपनली इसको करें, क्योंकि यूट्यूब में कभी भी व्यूअर्स नहीं दिखाई देते कि कौन देख रहा है, तो जितने भी लोग देखे वो लोग आशीष पाने पाएँ, ऐसी चर्चाओं से एक ओपन माइंडेड अप्रोच समझने पाएँ कि बाइबल हमें क्या सिखाती है, है ना। हम ये नहीं चाहते कि लोग हमारे विचारों के प्रति जो हैं बदलें, लेकिन बाइबल के कुछ सिद्धांत हैं जो कभी नहीं बदलते, जो सच्चाइयाँ हैं जो कभी नहीं बदलते, और हम परमेश्वर में होके हम बदलने लग जाते हैं। तो हमारे इस यात्रा में, जिस जर्नी में हम लोग ने अभी भी जवान हैं, अभी भी हम आगे की 30-40 साल की मिनिस्ट्री में देखना चाहूँगा भाई अनुज टोप्पो के, और जिस भी प्रकार से मैं उनको मदद कर सकता हूँ व्यक्तिगत तौर से या फिर एक दल के तौर से, तो मैं ज़रूर आपके साथ खड़ा होना चाहूँगा। आप कुछ फाइनल कुछ कमेंट्स या कुछ ऐसी बातें कहना चाहेंगे कि हम और कैसे इस वीडियोस के द्वारा हम लोग किस टाइप के हेल्प को, किस टाइप के you know relief को लोगों तक पहुंचा सकते हैं?
हम्म, हम्म। आ, बहुत धन्यवाद। फाइनल कमेंट की बात आ गई है, अब इसका मतलब कि अब कार्यक्रम खत्म होने वाला है। <laughs> लेकिन हाँ, ये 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 बहुत ज़रूरी है कि हम लोग ना बहुत सारे ऐसे मुद्दों पे बात करें जिस पे ख़ास तौर पे मेन लाइन चर्चेज में बात नहीं हो पाती।
जी।
और इस और इसका ये ये मतलब नहीं है कि चर्च की खामी है। हाँ, मैं इस बात को स्वीकार करता हूँ कि आ, कई बार शायद ऐसे जवाब देने वाले बहुत कम रहे और जो जवाब देने वाले थे वहाँ तक सवाल पहुँच नहीं पाई।
हम्म
अभी तो इंटरनेट का माध्यम है, तो अभी हम लोग बहुत सहज तरीके से एक दूसरे से मिल रहे हैं।
हम्म।
आज मुझे लगता है कि मैं इस कार्यक्रम में शायद मैं कुछ एक ऐसे लोगों से बात कर रहा हूँ जो शायद बहुत सारे सवाल लेकर बड़े कंफ्यूज हैं। शायद वो ऐसे लोग हैं जो आज कहीं पर हैं, कहीं से निकले हैं, कहीं पे पहुँचे हैं और वहाँ भी संतुष्ट नहीं है, अब वो कहीं और जाने की फिराक में है।
हम्म
मैं आज आपको एक बड़ा अच्छा सिद्धांत बता रहा हूँ और ये आपकी मदद करेगा ऐसे लोग जो इस प्रकार के अभी परिस्थिति में है। आप कहीं से निकले थे, आप कहीं पर हैं, लेकिन वहाँ पर भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको परेशान कर रही है और अब आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं।
हम्म
मैं आपको बताऊं, एक बहुत सिंपल सा एक प्रैक्टिकल चीज़ है, आप उसको जानते हैं। जो पेड़ बार-बार अपनी जड़ें से उखाड़ी जाती हैं, जो पेड़ बार-बार अपने जगह से निकाली जाती हैं, वो पेड़ बहुत मजबूत नहीं होती। इस बात को समझिएगा। आज के समय में शैतान की कोशिश ये नहीं है कि वो आपको सेक्सुअली या या पैसों में या चोरी या फिर लोभ या फिर आपको लालच में, नहीं नहीं नहीं, इसमें हम सब लोग स्ट्रांग है। शैतान भी शातिर है, अब वो नया तरीका ईजाद कर रहा है, वो आपकी नींव को कमज़ोर कर रहा है।
हम्म।
और आपको लग रहा है कि नहीं आप बहुत अच्छा ये कर रहे हैं, नहीं आप मतलब बाइबल आधारित चर्च में जा रहे हैं, आप बहुत आत्मिक रूप से परिपूर्ण हो रहे हैं, ये हो रहे हैं, लेकिन मालूम ये सब चीज़ें ठीक हैं, लेकिन वो आपकी जड़ों को कमज़ोर कर रहा है। और मालूम इसकी इसकी इसका खामियाजा आपको कब पता चलेगा? इसके खामियाजा आपको पता चलेगा जब आपकी शादी हो चुकी होगी और जब आपकी उम्र 30-35 के पार हो चुकी होगी। आज मैं बहुत इनकरेज करता हूँ मैं बहुत सारे जवानों को, और मैं मैं आशा कर रहा हूँ कि अगली बार फिर कभी ऐसा मौका मिलेगा कि हम लोग बैप्टिज्म जैसे बहुत ज्वलंत मुद्दों पे बात करेंगे और अन्य भाषा, टंग्स, अनॉइंटिंग, अभिषेक, पवित्र आत्मा, इन सब विषयों पे भी बात करेंगे। इसलिए क्योंकि आपने सिर्फ एक पक्ष की बात सुनी है और आपको लगने लगा वही सही है, है ना?
हम्म।
लेकिन आपको ना एक दूसरा पक्ष भी देखना चाहिए और, और हर चीज़ों का एक, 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 एक बहुत सारे पहलू हैं जिसको हम लोगों को देखने और समझने की आवश्यकता है और हमें मिलान करने की ज़रूरत है कि जो चीज़ें हम समझ रहे हैं कि बाइबल के आधार पे वो चीज़ें उतनी सही है या नहीं भी है। जितने भी लोग जिन्होंने आ, आ, परमेश्वर के काम को किया, उनके करने का तरीका कैसा रहा, क्या वो भी हमारे तरीके से ही थे या फिर शायद कुछ और भी चीज़ें हैं। तो आने वाले दिनों में हम लोग और भी ऐसे मुद्दों पे बात करेंगे। ज़रूर से आप अपने कमेंट को छोड़ें और ज़रूर से बतलाएं भाई समृद्ध को कि आखिर कौन से ऐसे विषय हैं जिस पे हम लोगों को खुल के बात करने की आवश्यकता है। परमेश्वर आप सभी लोगों को बहुत आशीष दे। मेरी ये प्रार्थना है कि आने वाले दिनों में हम वो लोग होंगे जो बहुत मजबूती के साथ परमेश्वर की सेवा करेंगे और जहाँ भी रहेंगे हम चमकेंगे और हमारे प्रकाश को लोग देखेंगे और परमेश्वर की महिमा करेंगे। आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद और मेरे तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं आप लोगों को। बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद भाई अनुज। आ, आ, आप लोग ज़रूर अपने प्रेम को और अपने कमेंट्स के थ्रू या अपने you know personal messages के थ्रू ज़रूर हमें बताएँ कि क्या आप रिप्लाई नहीं करेंगे तो हमें ये करने की ज़रूरत नहीं है। मैं और अनुज भाई पर्सनली व्हाट्सएप में बात कर लिया करेंगे वीडियो कॉल में, लेकिन ये पर्पसफुली आज हम लोगों ने जूम में इस रिकॉर्डिंग को करके आप यूट्यूब में पोस्ट किया है, क्योंकि हम चाहते हैं कि आप कंफ्यूज ना रहें, है ना। परमेश्वर चाहता है, परमेश्वर के पास सारे सवालों का जवाब है और जितना भी अनुभव, जितना भी परमेश्वर ने हमें ज्ञान बुद्धि समझ दी है, उसके अनुसार हम आपको सही दिशा में गाइड करना चाहते हैं, अपने विचारों को रखना चाहते हैं। और अगर किसी भी प्रकार से आपको कोई मदद और सहायता चाहिए जिसमें हम, जिस टॉपिक्स में हम लोग बात कर सकते हैं, हम कोशिश करेंगे कि लगातार इस प्रकार की सेवकाई को हम आप तक पहुंचाने पर। भाई धन्यवाद कि मैं आपके बारे में बेहतर जान पाया, आपके मंडली के जो अप्रोच हैं और जिस कंटेम्प्रेरी स्टाइल और बैलेंस को, कल्चर को, एक्टिविटी को, प्रायोरिटीज़ को समझने में हमने आप, आपने जो हमारी मदद की है, आ, ये हमारे मनों को एक करता है, एक दिशा को बताता है कि हम किस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं।
बहुत बहुत यस, बहुत बहुत धन्यवाद भाई समृद्ध। और बिल्कुल आ, आ, ऐसा होगा। और जाते जाते और अंत में ज़रूर से एक बात को आ, कहते हुए मैं, मैं अंत करना चाहता हूँ और वो ये है, आ, आप इसको सोचिएगा, विचार करिएगा और ये आपको आशीष देगा। आप जिसके भी चश्मे से देखेंगे आपको चीज़ें वैसे ही दिखाई देंगी।
हम्म।
आप जैसे भी, जिस भी चश्मे से आप चीज़ों को देखेंगे, वो चीज़ें आपको उसी चश्मे से दिखाई देगी। हमारी कोशिश बस इतनी है कि आप दुनियावी चश्मे को उतार कर आप ईश्वर के दृष्टिकोण से चीज़ों को देखना शुरू करें। आपको हर जगह परमेश्वर का ढेर सारा काम दिखाई देगा। परमेश्वर आप लोगों को बहुत आशीष दे। May God bless brother Samridh आपकी सेवा के लिए, आपके डेडिकेशन के लिए। और मेरी ये चाहत है कि आने वाले दिनों में ज़रूर से परमेश्वर जिस प्रकार से आपको तैयार किया है और बिल्कुल उस तरीके से आपको इस्तेमाल करे और बहुत सारे जवान लोग आपके द्वारा भी आशीष पाए। आपको और आपकी पत्नी को ढेर सारे आशीष प्रभु दे और थैंक यू सो मच.
<laughs> ठीक है, तो हमने देखा कि अनुज भाई ने कहा कि दुनिया के चश्मे को उतार के हमें मसीह का चश्मा पहनना है, और अनुज भाई चश्मे में थोड़ा स्मार्ट दिखते हैं, तो मैंने सोचा कि मैं भी थोड़ा अपना चश्मा लगा लूँ। और अगली बार मिलते हैं <laughs> परमेश्वर के उस चश्मे को लगाकर, उस वचन के चश्मे को पहनकर, है ना। आप सभी को ढेरों बधाई, आ, आप सभी को यीशु मसीह के नाम से बहुत सारे आशीष, और दोबारा जुड़े रहें, दोबारा मिलते रहें और एक दूसरे को प्रोत्साहित करते हुए, एक दूसरे को उठाते हुए रहें।